उधारन चार, मोहन ने क्रिशी विकास बैंक में 50,000 रुपए दो वर्ष के लिए सावधी जमा खाते में जमा किये। यदि ब्याज की दर 10% वार्षिक हो तथा ब्याज प्रती 6 माही बाद सयोजित किया जाता हो तो परिपक्वता पर बैंक उसे कितनी धनराशी देगा। उधारन चार, मोहन ने क्रिशी विकास बैंक में 50,000 रुपए दो वर्ष के लिए सावधी जमा खाते में जमा किये। यदि ब्याज की दर 10% वार्षिक हो तथा ब्याज प्रती 6 माही बाद सयोजित किया जाता हो तो परिपक्वता पर बैंक उसे कितनी राशी देगा। हल दिया है मूलधन दिया है मूलधन पी बराबर 50,000 रुपए ब्याज की दर प्रश्न अनुसार ब्याज की जो दर है जिसे हम आर से प्रदाशीत करते हैं वह 10 प्रतिशत वार्षिक है 10 प्रतिशत वार्षिक जिसे हम दो से भाग करेंगे तो 5 प्रतिशत हमारे पास अर्द वार्षिक ग्यात हो जाएंगी यह अर्द वार्षिक है तो इस तरह से हमने ब्याज की दर जो है 10 प्रतिशत वार्षिक को अर्द वार्षिक में बतलना 10 प्रतिशत वार्षिक समय हमारे पास है समय एन से प्रतिशत होता है बराबर 2 वर्ष अब क्यूंकि हम अर्द वार्षिक लिकाल रहे हैं तो 2 एक वर्ष में 2 छे माही होते हैं तो मिश्रधन मिश्रधन ए हमें ग्याद करना है अब हम जानते हैं कि मिश्रधन एक कसूत होता है पी कोश्टक में एक धन आर बटा सौ की घात एन से हम मिश्रधन ग्याद करेंगे तो अतहा मिश्रधन ए बराबर हमारा मूल धन है पचास हजार एक धन दर है हमारी पांच प्रतिशत अरदवार्शिक बटा सौ कुश्टक बन और उसकी घात में एन है तो एन हमने छे चार छे माही निकाला है तो एन के इस्तान पर हम चार लिखेंगे उसी तरह से ए बराबर पचास हजार और यहां पर हम पांच और सौ को काटेंगे तो पांच एकम पांच दूनी दस यहां बीस रा जाएंगा तो हमारे प्राप्त होंगा कुश्टक में एक धन एक बटा बीस कुश्टक बन की घात चार या ए बराबर पचास हजार और जब हम इसका लगुत्तम निकालेंगे तो ये 20 अंश में जाएंगा 20 धने की 21 बटा 20 की घात 4 तो हम ए को लिखेंगे ए बराबर हमारे पास 50,000 गुणित 21 बटा 20 जो हमारे पास की घात 4 है तो 21 बटा 20 को हम 4 बार गुणा करेंगे 21 बटा 20 गुणित 21 बटा 20 तो गढ़ना करने पर हमें प्राप्त होंगा ए बराबर 60,775 रुपए 60,000 ए बराबर 60,775 दशमलो तीन एक रुपए इस प्रकार मोहन को दो वर्श पस्चात परी पक्वता राशी इस प्रकार साथ हजार साथ सो पच्छत्र दशमलों तीन एक रुपए प्राप्त होगी इस तरह से हमने ज्याद किया कि हमारी जो कुल राशी मोहन को दो वर्ष पच्छात परिपक्त राशी जो है वो साथ हजार साथ सो पच्छत्र दशमलों तीन एक रुपए प्राप्त होगी यह सुधारन का हल होगा